नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विक्रम और फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel learn technical में। रिक्रूटमेंट दोस्तों आ रही है आईसीआईसीआई बैंक की तरफ से। E- Relationship Manager की पोस्ट के लिए आवेदन मांगे गए हैं और इसके अलावा Phone Banking Officer की भी रिक्रूटमेंट है जो कि हाल ही के दिनों में पोस्ट करी गई है, आप उसके लिए भी आवेदन कर सकते हैं। E- Relationship Manager के लिए दोस्तों फ्रेशर्स बिल्कुल एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं और अगर आपके पास किसी तरह का बैंकिंग से रिलेटेड एक्सपीरियंस है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा फ़ोन बैंकिंग की भी रिक्रूटमेंट है, Phone Banking Officer के लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं। बाकी दोनों के बारे में हम लोग डिटेल में बात करने वाले हैं। बाकी आप ग्रेजुएट हैं, फ्रेशर्स हैं, आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं इन रिक्रूटमेंट्स के लिए। कैसे आवेदन करना है, कौन-कौन कर सकता है, सभी चीज़ों के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियो को ध्यान से देखिए और किसी भी टाइम पे आपको लगे कि आपको ज़रूरी जानकारी मिल चुकी है तो आप सीधा लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए वहाँ पे जाके आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले मैं बता देता हूँ कि सभी का सिलेक्शन नहीं होने वाला है, बहुत कम लोग होते हैं जिनका सिलेक्शन होता है, क्योंकि यहाँ पे ये लोग अपने पोर्टल पे कितनी वैकेंसीज है उसके बारे में नहीं बताते हैं। हो सकता है दो वैकेंसीज हो, हो सकता है हंड्रेड वैकेंसीज हो, इसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता है। बाकी लोकेशन अलग-अलग है, थाने में है, मुंबई में है, इंदौर में है, चेन्नई में है, गुवाहाटी में है और दिल्ली में है। इन्हीं जगह पे लोकेशंस पे जो है वो रिक्रूटमेंट रहेगी। कितनी नंबर ऑफ वैकेंसीज है बताया नहीं किया है, किसी भी तरह के एज का क्राइटेरिया नहीं रखा गया है। बाकी एक एक करके हम लोग दोनों के बारे में बात करते हैं, लेकिन सबका सिलेक्शन नहीं होगा। जो शॉर्ट लिस्टेड होंगे उन्हीं को उनकी तरफ से ईमेल के थ्रू बताया जाएगा। शॉर्ट लिस्टेड नहीं होते हैं तो किसी भी तरह की जानकारी उनकी तरफ से आपको नहीं दी जाएगी। अगर आपको लगता है कि आपने पहले भी आवेदन करा है, उनकी तरफ से किसी भी तरह की आपको ईमेल नहीं आई है, तो आप दोबारा ट्राई कर सकते हैं। अगर आप जो है वो नहीं करना चाहते तो आप हमारी दूसरी जो गवर्नमेंट रिक्रूटमेंट्स है प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस की तरफ से उनके लिए आवेदन कर सकते हैं। उनकी भी वीडियोस जो है आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगी। तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों E- Relationship Manager की पोस्ट के लिए। असिस्टेंट मैनेजर का ग्रेड रहेगा, लोकेशन थाने, मुंबई, इंदौर, चेन्नई, गुवाहाटी, दिल्ली में रहेगा। E- Relationship Manager है, कम्युनिकेशन स्किल्स आपके अच्छे होने चाहिए। इसके अलावा जो है रिलेशनशिप को बिल्ड करना कस्टमर के साथ जो कि ऑलरेडी बैंक के साथ जुड़े हुए उनको नए नए प्रोडक्ट्स के बारे में जानकारी देना, सर्विसेज देना, यही आपका काम रहने वाला। थोड़ा बहुत कस्टमर सर्विस का काम रहता है और नाम से ही क्लियर हो जाता है कि रिलेशनशिप में जो है आपको काम करना पड़ेगा। तो E- Relationship Manager की ये रिक्रूटमेंट है जिसमें आपको जो है वो क्लाइंट के साथ जो है वो ओवर फ़ोन पे, ईमेल पे, इन सभी जो है वो चैनल्स के थ्रू जो है उनसे बात करनी पड़ेगी। उनकी जितनी भी छोटी मोटी प्रॉब्लम्स हैं उनको रिसॉल्व करना पड़ेगा। इसके अलावा जो है आपको थोड़ी बहुत बैंकिंग प्रोडक्ट सर्विसेज जो है उनको सेल भी करनी पड़ सकती है। इसके अलावा क्वालिफिकेशन दोस्तों सिर्फ एमबीए मांगा गया है। एमबीए के साथ जीरो से लेकर चार साल तक का एक्सपीरियंस, लेकिन अगर आपके पास बैंकिंग से रिलेटेड एक्सपीरियंस है तो ही आप एज ए एक्सपीरियंस कैंडिडेट आवेदन करिएगा। लोकेशन गुवाहाटी चेन्नई है, मैं पहले भी बता चुका हूँ। मिनिमम एक्सपीरियंस जीरो है, मैक्सिमम एक्सपीरियंस चार साल है। चार साल तक के एक्सपीरियंस के साथ आप अप्लाई कर सकते हो। उसमें सिर्फ एमबीए वाले अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन ये जो रिक्रूटमेंट है Phone Banking Officer की, जिसका ग्रेड जो है वो phone banking business group operations group में है, ग्रेड ऑफिसर का रहेगा। और इसमें दोस्तों जो है आप ग्रेजुएशन के साथ भी अप्लाई कर सकते हैं। Handling and resolving customer complaint, phone के ऊपर जितनी भी उनकी क्वेरीज होंगी, कंप्लेंट्स होंगी, उनको सुनना, जहाँ तक हो सके रिजॉल्व करना, यही आपका काम रहने वाला है। बैंकिंग प्रोडक्ट्स को सेल करना, क्रॉस सेलिंग का काम ये आपका रहेगा। और यहाँ पे जो है अगर बात करें की स्किल्स की, तो स्पोकन इंग्लिश जो है आपकी बढ़िया होनी चाहिए, हिंदी आपको अच्छे से बोलना आना चाहिए और रिलेशनशिप में वर्क करने के लिए आप रेडी होने चाहिए। इसके अलावा वही बेसिक चीज़ें जो लिखी गई हैं वही यहाँ पे दी गई हैं। ग्रेजुएट हैं आप, किसी भी डिसिप्लिन में आप आवेदन कर सकते हैं, ज़ीरो से लेकर चार साल के एक्सपीरियंस के साथ। लोकेशन गुवाहाटी, चेन्नई, इंदौर, हैदराबाद और थाने में है। मिनिमम एक्सपीरियंस ज़ीरो है, यानी कि फ्रेशर्स के साथ साथ आप एक्सपीरियंस कैंडिडेट हैं तो भी अप्लाई कर सकते हैं। एज का कोई क्राइटेरिया नहीं रखा गया है। अभी दोस्तों बात करते हैं अप्लाई कैसे करना है। जो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा वो आपको यहाँ पे ले आएगा। नीचे आएंगे, यहाँ पे अप्लाई हेयर के बटन के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे उसके बाद आप यहाँ पे आएंगे, यहाँ पे न्यू यूज़र पे आपको क्लिक करना है, साइन अप पे। बाकी आप चाहें तो जॉब अलर्ट भी जो है वो सब्सक्राइब कर सकते हैं, आपके ईमेल पे बता देंगे वो लोग कि कौन कौन सी पोस्ट है वो जो है वो पोस्ट करी गई है उनकी वेबसाइट पर, और वहाँ पे जाके आप आवेदन कर सकते हैं किसी भी पोस्ट के लिए। बार बार फिर आपको साइन अप नहीं करना पड़ेगा, एक ही बार में आपके पास यूज़र नेम पासवर्ड आ जाएगा। तो आपको यहाँ पे साइन अप पे क्लिक करना है, उसके बाद आप इस फॉर्म पे आ जाएंगे। यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन आप डाल दीजिए। जब आप डाल देंगे उसके बाद आप किसी भी पोस्ट के लिए डायरेक्ट आवेदन कर पाएंगे, सिर्फ लॉगिन करके, आपको बार बार साइन अप करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये सारा कुछ करने के बाद नीचे नेक्स्ट पे क्लिक करके आपको ये चार सेक्शंस कंप्लीट करके आपको जो है वो सबमिट कर देने हैं। तो ये जानकारी दोस्तों दी गई है उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर, अगर आप चाहें तो रीड कर सकते हैं। उनकी वेबसाइट का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो यही था दोस्तों आज की इस वीडियो में, ये प्राइवेट Job Update था। अगर आप गवर्नमेंट, प्राइवेट या पीएसयू Job Update चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप चैनल पर नए हैं तो। बाकी और ज़्यादा Job Update के लिए हमारी वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं। मिलेंगे ऐसी किसी नई Job Update के साथ दोबारा से, तब तक आप अपना ख्याल रखिए।